आब्रह्म भुवनाल्लोकाः पुनरावर्तिनो अर्जुन मामुपेत्य तु कौन्तेय पुनर्जन्म न विद्यते। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के आठवें अध्याय का सोलहवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है आ ब्रह्म भुवनाल्लोकाः, अर्थात प्राणियों के लोक से ब्रह्म लोक तक, पुनरावर्ती नो अर्जुन, अर्थात पुनरागमन का चक्र चलता है हे अर्जुन। मामुपेत्य तु कौन्तेय, अर्थात मुझ तक पहुंच के किंतु हे कौन्तेय पुनर्जन्म न विद्यते, अर्थात पुनर्जन्म विद्यमान नहीं होता। तो यहाँ पर इस श्लोक में श्री कृष्ण जो पुनर्जन्म है उसकी अवधारणा को समझा रहे हैं और वो कहते हैं कि प्राणियों के संसार से लेकर ब्रह्मा के संसार तक जन्म और मृत्यु का चक्र चलता रहता है, किंतु जो मुझ तक पहुंचने वाले होते हैं उनके लिए पुनर्जन्म नहीं होता। तो यहाँ पर इस श्लोक से हम पुनर्जन्म की अवधारणा को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं कि ये वास्तव में क्या है, क्योंकि इसको लेकर के बहुत भ्रम फैला हुआ है। साथ ही लोग जो हैं भिन्न भिन्न लोक और भिन्न भिन्न जन्मों को लेकर के भ्रमित रहते हैं। तो आइए इन सबको यहाँ पर ठीक प्रकार से स्पष्ट करते हैं कि श्री कृष्ण यहाँ पर कह क्या रहे हैं और कैसे हम पुनर्जन्म की अवधारणा को ठीक प्रकार से समझ सकते हैं। तो लोग प्रायः क्या सोचते हैं कि जब ये जो विभिन्न विभिन्न लोक हैं जहाँ पर कि लोग प्राप्ति करते हैं, तो ये कुछ ऐसे लोक हैं जैसे कि पैरेलल यूनिवर्स हो गए कि एक तो यूनिवर्स ये है, एक तो ब्रह्मांड ये है और एक किसी के साथ में कोई और ब्रह्मांड भी है कहीं पर और, और कोई उचला ब्रह्मांड है और कोई निचला ब्रह्मांड है, पर वो ब्रह्मांड जो है इसी प्रकार से है जैसे ये संसार है। तो इस प्रकार से लोग सोचते हैं, जो कि वास्तव में एक उचित सोच नहीं है। यदि आपको लोकों को समझना है तो इसको आपको ज्ञान के स्तर के रूप में समझना होगा कि जो विभिन्न लोक हैं ये वास्तव में विभिन्न ज्ञान के स्तर हैं। तो आप इसे ऐसे समझिए, देखिए जैसे हम दो व्यक्तियों का उदाहरण लेते हैं, एक तो है एडोल्फ हिटलर और दूसरे हैं स्वामी विवेकानंद। अब ये दोनों ही व्यक्ति वास्तव में इस पृथ्वी पर ही अपना जीवन उन्होंने जिया है, पर क्या हम कह सकते हैं कि वह एक ही लोक में अपना जीवन जिए? क्योंकि आप देखिए कि एडोल्फ हिटलर जो था वह तो एक नस्लवादी व्यक्ति था, जिसने कि अपने नस्लवाद को लेकर के बहुत से लोगों की हत्या की, और ये जो लोग थे ये वास्तव में उनका कोई दोष नहीं था तब भी उनकी हत्या की गई। तो उसने ऐसे कार्य किए जो कि बहुत ही घृणात्मक कार्य थे। वहीं पर यदि आप स्वामी विवेकानंद को देखें तो स्वामी विवेकानंद तो एक महापुरुष थे जिन्होंने कि एक संपूर्ण सभ्यता को उसकी निद्रा से जगाया और उसके भीतर एक बल भरा ताकि वह एक दमनकारी जो शासन है उसके विरुद्ध डटकर सामना कर सके।
तो एक व्यक्ति का जो ज्ञान का स्तर था वो निचला था, जबकि एक दूसरे व्यक्ति का जो ज्ञान का स्तर था वो बहुत ही ऊंचा था। तो हम ये नहीं कह सकते कि वो दोनों व्यक्ति एक ही लोक में वास्तव में थे, वह दो विभिन्न लोकों में थे। एक निचला लोक था एडोल्फ हिटलर का और एक उचला लोक था जो कि स्वामी विवेकानंद का था। तो ये जो लोक होते हैं ये वास्तव में ज्ञान का स्तर है। यदि हम इसे इस प्रकार से समझें तो हम इस श्लोक से जो पुनर्जन्म की अवधारणा है उसको भी ठीक प्रकार से समझ सकते हैं। तो एक चींटी का जो जीवन का स्तर है वह एक स्तर है, उसका जो ज्ञान का स्तर है वह बहुत ही सीमित है। और एक वैज्ञानिक जो होता है उसका जो ज्ञान का स्तर है वह कहीं अधिक ऊंचा है। और आप यहाँ पे ये समझिए कि जो ब्रह्मा का ज्ञान का स्तर है वह वह ज्ञान का स्तर है जो कि संपूर्ण सृष्टि के अंतर्निहित जो भी प्रक्रियाएं हैं उनको बहुत अच्छे से समझता है, इतने अच्छे से समझता है कि वह सृष्टि का निर्माण कर सकता है। तो वो जो ज्ञान का स्तर है वह ब्रह्मा का स्तर है। वहीं पर प्राणियों का जो स्तर होता है वह अपने अपने स्तर पर है। चींटियों का अपना स्तर है कि वह केवल अपने बिल से कुछ दूरी तक का ही ज्ञान रखती हैं उससे और अन्य अधिक ज्ञान नहीं रखती, तो उनका जो ज्ञान का स्तर है वो उतना ही है। और दूसरे प्राणी हो गए उनका और स्तर है। जो मनुष्य हैं उनमें भी ज्ञानों का स्तर अलग अलग है। कुछ लोगों का ज्ञान का स्तर सीमित होता है, कुछ लोगों का ज्ञान का स्तर ऊंचा होता है। कुछ लोग सोचते हैं कि ये पृथ्वी जो है ये सपाट है, कुछ लोग जानते हैं कि ये पृथ्वी जो है यह गोलाकार है, ये ब्रह्मांड जो है वो है इतना विशालकाय है। अलग अलग ज्ञानों के स्तर हैं और अलग अलग लोगों का वहाँ पे स्तर हो गया उनका। तो ब्रह्मा का जो स्तर है वह वह, वह स्तर है जहाँ पर कि व्यक्ति को इस सृष्टि के बारे में इतना अच्छा ज्ञान है कि वह सृष्टि का निर्माण भी कर सकता है। किंतु हमें ये समझना होगा कि प्राणियों के स्तर से लेकर ब्रह्मा के स्तर तक यदि हम देखें तो इन सभी में परिवर्तन जो है वह होते ही रहता है, अर्थात निर्माण और विध्वंस का जो चक्र है वह इन सभी स्तरों में चलता रहता है। तो इसलिए ये सभी स्तर जो हैं यह परिवर्तन के प्रति संवेदनशील हैं और यहाँ पर निर्माण और प्रलय यानी जो सृष्टि है, सृजन और प्रलय का जो चक्र है वह इनमें चलता ही रहता है, चलता ही रहता है। इस कारण से ये सभी स्तर जो होते हैं ये ये स्थायी नहीं है, ये अस्थायी हैं। और क्योंकि ये अस्थायी हैं इस कारण से ये दुख लेकर आती हैं हमारे लिए। किंतु यदि कोई व्यक्ति अपने उस स्तर को जान ले जो कि इन सभी परिवर्तनों से परे है, जो कि उसका वह स्वरूप है जो कि स्थायी है, अपरिवर्तनशील है, जो कि अव्यय है, जिसमें कि ये परिवर्तन हो रहे हैं, तो तब वह उस स्तर को प्राप्त कर लेगा जो कि परिवर्तनशील नहीं है। और जब वह उस स्तर को प्राप्त कर लेगा जो कि परिवर्तनशील नहीं है, तो अब यदि उसमें परिवर्तन नहीं हो रहा तो ना तो जन्म है ना तो मृत्यु है। इसीलिए श्री कृष्ण ने कहा कि पुनर्जन्म न विद्यते, उन्होंने विद्यते का उपयोग किया है। विद्यते अर्थात विद्यमान है, तो अर्थात उसके लिए पुनर्जन्म विद्यमान नहीं है, क्योंकि वो अब अपने उस स्वरूप को जानता है जो कि अपरिवर्तनीय है। तो हम यहाँ पर यदि देखें तो ये हमारा शरीर है जो कि परिवर्तनशील है, हमारा सूक्ष्म शरीर जो है वो भी परिवर्तनशील है, किंतु उसके परे हमारा जो वास्तविक स्वरूप है जो कि दिव्य दृष्टा है, जिसमें कि कभी परिवर्तन नहीं होता, यदि हम उस दिव्य दृष्टा को देख सकते हैं, यदि हम अपने आप को उससे जोड़ें, ना कि अपने शरीर से या अपने सूक्ष्म शरीर से जोड़ें, तो तब हमारे लिए पुनर्जन्म रहेगा ही नहीं। तब तो ना तो जन्म है ना तो हमारे लिए मृत्यु है। जब जन्म ही नहीं तो क्या मृत्यु, तो क्या पुनर्जन्म, क्या कुछ, कुछ भी नहीं है तब तो।
तो उस ज्ञान के स्तर को हमें प्राप्त करना है। इसका अर्थ ये नहीं है कि ये जो सूक्ष्म शरीर है ये पुनर्जन्म नहीं लेगा या ये जो जो ये सृष्टि में हो रहे परिवर्तन है वो नहीं होंगे, ये सब होंगे, किंतु व्यक्ति ये जानेगा कि मेरा जो स्वरूप है वो तो वो तो उसके परे है। ये बिल्कुल ऐसे ही हो गया जैसे आप फिल्म देख रहे हैं। यदि आप फिल्म देखें, एक फिल्म देखी आपने, दूसरी फिल्म देखी आपने, तीसरी फिल्म देखी, चौथी फिल्म देखी, आप फिल्म देख रहे हैं, फिल्मों में परिवर्तन हो रहा है, आप में परिवर्तन नहीं हो रहा है। तो पुनर्जन्म जो हो रहा है वो फिल्म में तो हो रहा है, किंतु आपके लिए नहीं हो रहा है। तो अब आप यदि आप फिल्म से जोड़ें अपने आप को तो आपके लिए पुनर्जन्म हो रहा है, किंतु ये आप फिल्म से नहीं जोड़ रहे हैं, आप अपने आप से जोड़ रहे हैं जो कि दृष्टा है, तो पुनर्जन्म नहीं हो रहा है। तो ये जो ज्ञान का स्तर है इसे हमें प्राप्त करना है। यदि आप इसको प्राप्त कर लेंगे तो आपके लिए पुनर्जन्म नहीं रहेगा, पुनर्जन्म न विद्यते। तो ये कहने का यहाँ पे अर्थ है। लोग क्या सोचते हैं कि फिल्म में ही वाले जो जो कार, वो एक कैरेक्टर था मान लीजिए फिल्म में, वह जो है उसका पुनर्जन्म नहीं होता है तो वो अलग हो जाता है। ऐसा नहीं है, वो जो कैरेक्टर है वो तो चलते रहेंगे ऐसे ही, जो आर्टिस्ट है वो तो चलता रहेगा, एक अवतार में आएगा, दूसरे अवतार में आएगा, तीसरे अवतार में आएगा, वो अलग अलग अवतारों में आता रहेगा, किंतु वो जो आर्टिस्ट है वो वैसा ही रहेगा। इस प्रकार से समझिए आप इसको कि यदि हम उसको जान लें जो कि दृष्टा है, दिव्य दृष्टा है, जो कि देख रहा है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो रहा था, उसके लिए पुनर्जन्म नहीं है। तो यदि हम अपना तादाद में उससे जोड़ते हैं, ना कि अपने शरीर से या पुनः या अपने सूक्ष्म शरीर से, तो पुनर्जन्म है ही नहीं, फिर पुनर्जन्म न विद्यते। तो ज्ञान का स्तर है जो कि विभिन्न लोक हैं, व्यक्ति अपने लोकों में बढ़ता जाता है, अर्थात वो ज्ञान में वृद्धि करता जाता है और अपने आप को और ज्ञानी बनाता जाता है और ज्ञानी बनाता जाता है। कई जन्मों में इस प्रकार से निचले स्तर से अपने ज्ञान को बढ़ाता है, अपने ज्ञान को और बढ़ाता है, तो ज्ञान बढ़ता जाता है, तो उसका लोक जो होता है वो उच्चतर होता चला जाता है और अंत में वो अपने उस वास्तविक स्वरूप को प्राप्त कर लेता है जो कि चिरस्थायी है। और जब उसने उसे प्राप्त कर लिया तो फिर पुनर्जन्म तो है ही नहीं उसके लिए, फिर तो उसके पास ज्ञान है, वो जानता ही है कि पुनर्जन्म कुछ है ही नहीं, क्योंकि न तो जन्म है ना मृत्यु है, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई परिवर्तन ही नहीं है। तो ये धारणा है जो कि हमें यहाँ पे समझनी चाहिए। लोग इसको बहुत ही उल्टे तरीके से समझ जाते हैं और उस कारण से बहुत ही भ्रम उत्पन्न होता है। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए, वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q and A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।